तो अभी हमने अंगूठे के विषय में जो पढ़ा उससे आगे अंगूठे के बारे में कुछ विशेष बातें जान लेते हैं और जान लेते हैं कुछ विशेष ग्रंथ अंगूठे के विषय में क्या कहते हैं। तो अगर अंगूठे के बारे में बात करें, सामुद्रिक तिलक एक भारतीय पुस्तक है, बहुत प्रसिद्ध पुस्तक है समुद्र शास्त्र के बारे में। वहां लिखा गया है कि अंगूठा सीधा, चिकना, ऊंचा, गोल हो, उसके पर्व सघन और मांसल हो तो व्यक्ति बहुत धनवान होता है। तो एक अच्छे अंगूठे के लक्षण आप ये मान सकते हैं, सीधा होना चाहिए, चिकना होना चाहिए, ऊंचा होना चाहिए। ऊंचा मतलब ऊपर की ओर थोड़ा उठा हुआ, ऊंचा होना चाहिए, गोल हो और उसके पर्व सघन हो। सघन का मतलब एक दूसरे से बहुत नजदीक हो, जुड़े हो और मांसल हो, अच्छी तरह भरे हुए। सूखा सा अंगूठा बहुत अच्छा फल नहीं देता है। तो ऐसा व्यक्ति धनवान होता है। यहां हम धनवान शब्द से अर्थ जो है एक सफलता से लेते हैं कि ऐसा व्यक्ति सफल रहता है। अगर हम दूसरे विषय की बात करें, यहां हम एक अलग बात कर रहे हैं। अंगूठे में एक विशेष प्रकार का चिन्ह दिखाई देता है अंगूठे के निचले भाग में। अगर हम अंगूठे को देखें तो सामान्यतः ये दोहरी रेखाएं दिखाई देती हैं, लेकिन कुछ के हाथ में निचले हिस्से में यव चिन्ह दिखाई देते हैं। इस तरह की एक यवमाला दिखाई देती है। यव क्या होता है? संस्कृत भाषा में यव का अर्थ है जौ। तो एक जौ के निशान, जौ के जैसा एक चिन्ह दिखाई देना, इसे यव चिन्ह कहते हैं। यव चिन्ह को अंगूठे में भारतीय ग्रंथों ने बहुत विशेष शुभ माना है। अब yavchinha के बारे में यदि बात की जाए तो yavchinha कैसा होता है, किसे हम yavchinha मानेंगे? जिसमें एक रेखा ऊपर की ओर थोड़ी गुलाई लिए हो, एक रेखा नीचे की ओर थोड़ी गुलाई लिए हो और दोनों के सिरे पतले हों, यह yavchinha माना जाएगा। यदि हम इस तरह की रेखा की किसी की बात करें, बिल्कुल एक सीधी रेखा पर एक इस तरह का चिन्ह हो तो इसे हम यव नहीं मानेंगे। यव के लिए दोनों रेखाओं को हल्की सी गोलाई लिए होना चाहिए और यह यव चिन्ह है। यह अंगूठे में होना, ध्यान दीजिए, बाकी हिस्सों में इसे बहुत शुभ नहीं माना जाता, लेकिन अंगूठे में यव चिन्ह को विशेष रूप से शुभ माना जाता है, जबकि अन्य हिस्सों में हाथ के यव चिन्ह थोड़ा अशुभ संकेत होता है। तो ये यव चिन्ह है क्या और क्या होता है इसके होने से? आ, अगर हम बात करें नारदीय संहिता की, तो नारदीय संहिता ने इसकी बहुत विशेष प्रशंसा की है। वहां कहते हैं अमतस्या कुतो विद्या, यदि मछली का चिन्ह ना हो तो ऐसे व्यक्ति के हाथ में विद्या क्या है, यानी कि वो बहुत विद्वान नहीं हो सकता, महाविद्वान नहीं हो सकता। इसी तरह अयवश्य कुतो धनम, जिसके हाथ में yavchinha नहीं है उसके पास धन कहां होगा। तो धनी होने के लिए yavchinha होना बहुत आवश्यक है। यदि आपके हाथ में यव चिन्ह है, ये यव का निशान आपके हाथ में है, तो आपको ये निश्चित मान लेना चाहिए कि आप पर्याप्त धन अर्जित कर सकते हैं पुरुषार्थ के द्वारा। लेकिन ध्यान रखिएगा, सपने से धन नहीं आता है, पुरुषार्थ करने से धन आता है। अब धन के मामले में आ, कुछ और ग्रंथों ने अलग-अलग विशेष बातें की हैं।
विवेक विलास के अनुसार yavchinha हो तो ख्याति, विद्या और विभूति यानी कि ऐश्वर्य प्राप्त होता है। तो ख्याति प्रसिद्धि बहुत होती है ऐसे व्यक्ति की जिसको yavchinha हो, विद्या होती है। किसी के मैंने बताया कि यवमाला ऐसे अंगूठे को चारों ओर से घेर ले तो यह व्यक्ति तो निश्चित रूप से राजा होगा, लेकिन ये बिल्कुल दुर्बल, दुर्लभ मामला है। ऐसा बहुत कम होता है, ऐसा यह बहुत ही दुर्लभ मामला है। अभी तक मैंने कभी किसी व्यक्ति के हाथ में इस तरह के चिन्ह नहीं देखे हैं। तो आ, कि पूरी यवमाला इस तरह से बनी हो ऐसा मैंने नहीं देखा है। ये तीन यव चिन्ह काफी काफी लोगों के हाथ में दिखाई दिए हैं, आ, बहुत कम लेकिन हाथों में दिखाई दिए हैं। दो काफी के हाथों में दिखाई दे जाते हैं, एक ये काफी सफल लोगों के हाथ में दिखाई दिया जाता है। यदि अंगूठे के पहला पर्व, अब हम बात करते हैं अगली, यदि अंगूठे के पहले और दूसरे पर्व के बीच में, ये अंगूठे का पहला पर्व होता है नाखून के नीचे वाला और ये हमारा दूसरा पर्व है। यदि पहले पर्व के बीच में जो दूसरी लाइन है इसमें आपको anguthe me yava chinha दिखाई देगा। यह यव चिन्ह यदि स्पष्ट रूप से बना हो, चिन्ह यदि स्पष्ट हाथ में दिखाई दे कि इसमें कोई टूटन फूटन ना हो, इसमें किसी प्रकार का कोई आ, बनावट में खोट ना हो, बनावट में समस्या ना हो, तो यह भी अच्छी सफलता का सूचक है। अधिकतर सफल व्यक्तियों के हाथ में मैंने यहां एक स्पष्ट यव चिन्ह देखा है। अब यह आसानी से आपको दिखाई दे जाएगा। अब एक और हमारे जो भारतीय जो ग्रंथ हैं वो ये कहते हैं कि यदि यहां यव चिन्ह की एक यवमाला आपको दिखाई दे, एक यवमाला आपको दिखाई दे, तो ऐसा व्यक्ति, ये यव चिन्ह चाहे छोटे भी हों और दो या तीन हो सकते हैं, चार भी दिखाई दे सकते हैं, एकदम बड़ी यवमाला नहीं है स्पष्ट रूप से कि तीन यव से ही माला बनी है, ऐसा नहीं होगा। छोटे छोटे यव चिन्ह बहुत सारे आपको दिखाई देंगे। ऐसा व्यक्ति, शास्त्र कहते हैं कि ऐसा व्यक्ति पुत्रवान या संतान के सुख से युक्त होता है। तो यदि पति पत्नी इस बात को लेकर चिंतित हैं कि उन्हें संतान होगी या नहीं होगी और उन्हें संतान होने में समस्या है और उनके अंगूठे में यहां यवमाला दिखाई दे जिसमें यव टूटे हुए ना हो, तो निश्चित रूप से वो संतान लाभ करेंगे, उन्हें संतान प्राप्ति होगी। अब यहां यव में आप ध्यान दीजिएगा, यदि यव चिन्ह इस तरह का बना है तो यह यव क्योंकि टूटा हुआ है तो यह फलहीन हो जाएगा, इसका फल बहुत न्यून मात्रा में दिखाई देगा। यदि यव को कोई रेखा इस तरह से काट रही हो तो यह यव भी फल नहीं दे पाएगा, यह फलहीन यव होगा। यदि यव चिन्ह इस तरह से बन जाए तो यह भी यव चिन्ह में दोष के रूप में माना जाएगा और यह अच्छे प्रकार से फल नहीं दे पाएगा। तो यह हम यव के चिन्ह की त्रुटि के रूप में देखेंगे। कुछ अंगूठों में जो आपको यहां यव चिन्ह दिखाई देगा, यदि वह इस तरह से खुला हुआ है तो यह फलकारक यव नहीं माना जाएगा, तो इसे हम बहुत विशेष लक्षण नहीं मानेंगे। और यदि अंगूठा भी बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, उसकी बनावट अच्छी नहीं है, तो आप माने कि इस यव चिन्ह का कोई फल नहीं होगा। लेकिन यदि एकदम अच्छी बनावट है यव चिन्ह की और अंगूठे की बनावट भी बहुत अच्छी है, तो यह व्यक्ति की सफलता का सूचक है। और अभी तक मैंने जितने भी व्यक्तियों के हाथ में यव चिन्ह देखे हैं, उसमें से अभी तक मैंने अनुभव में कोई व्यक्ति ऐसा नहीं देखा जिसे सफलता प्राप्त नहीं हुई है। तो यह एक अच्छा लक्षण है निश्चित रूप से। अंगूठे के मूल में यव चिन्ह होना बहुत अच्छे लक्षण है। यदि अंगूठे की मूल रेखा केवल तीन यवों से बनी हो तो महान शुभ होती है, केवल दो से बनी हो तो बहुत अच्छा है, एक से बनी हो तो भी अच्छा है। लेकिन यदि अंगूठे में कोई यव चिन्ह की रेखा नहीं है तो यह कोई बहुत बुरी बात नहीं है। लेकिन हमें यह देखना होगा कि वो बना किससे है। यदि वह एक स्पष्ट रेखा से बना है तो यह ठीक है। यह एक या दो स्पष्ट रेखाओं से बना होता है, एक ऊपर स्पष्ट रेखा होती है, एक नीचे, तो यह कोई दोषपूर्ण बात नहीं है। इसका मतलब आपका हाथ सामान्य है और सामान्य होना निश्चित रूप से बुरी बात नहीं होती है। लेकिन यदि आपके हाथ में रेखाएं इस तरह से बनी हैं, यह रेखा संघर्ष का सूचक है, तो आपका संघर्ष अधिक रहेगा, आपको अधिक परिश्रम करना पड़ेगा। यदि हाथ के अन्य लक्षण में भी, हाथ के अन्य रेखाएं भी इसी तरह की दिखाई दें तो आपका संघर्ष बहुत अधिक हो जाएगा। तो हम यहाँ yavchinha के बारे में बात कर रहे थे। मैं आपको फिर से एक बार बताऊं कि अधिकतर भारतीय ग्रंथों ने यव को बेहद प्रशंसनीय माना है और यव की किसी भी ग्रंथ ने, इसमें हमारे सभी ग्रंथ, ऑलमोस्ट सभी ग्रंथ एकमत हैं और वो एकमत से yavchinha का होना बहुत शुभ और विशेष सफलता सूचक मान रहे हैं। भारतीय ग्रंथों का अध्ययन करने वाले पश्चिमी विद्वानों ने भी यव की बहुत प्रशंसा की है और yavchinha को अंगूठे में शुभ माना है। तो आज हमने बात की अंगूठे के पर्व के बारे में और अंगूठे के पर्व में यहां चिन्ह के बारे में। तो मैं यहां आपको बता दूं कि यहां yavchinha जो है वो दूसरे में होना शुभ है। पहले में आपको yavchinha दिखाई नहीं देगा, यहां हो तो बहुत शुभ है और यहां हो, अगर यहां एक बड़ा सा yavchinha तीन से यवमाला बन जाए तो बहुत विशेष शुभ है। यहां छोटे-छोटे कुछ हाथों में आपको इस तरह के yavchinha दिखाई देंगे।
इस तरह के यव चिन्ह दिखाई देंगे। ये यव चिन्ह में हम उस संख्या को काउंट नहीं करेंगे जहां मैंने यवों की संख्या बताई है, लेकिन ये यव चिन्ह भी निश्चित रूप से शुभ तो हैं। यह संतान का सूचक है, यह संदेश दे रहे हैं कि ऐसा व्यक्ति संतानवान होगा। कुछ विद्वानों ने तो इसी यव चिन्ह को देखकर संतान के बारे में बताने का निर्देश दिया है कि संतान कितनी होंगी यह यहां से देखा जाए, लेकिन यह संख्या अनुसार ठीक नहीं बैठ रहा, तो मैं इसे नहीं मानता कि हम यहां इनकी संख्या देखकर हम संतान को ठीक माने, तो संतान के अनुसार ये नहीं है। तो संख्या नाम मानकर हम इसे शुभ मानते हैं, ऐसा व्यक्ति संतानवान होगा, ये निश्चित बात है। तो इसके साथ ही अंगूठे का विषय हमारा यहीं समाप्त होता है। अगली वीडियो में मैं अगले विषय के बारे में आपसे जल्दी ही मिलूंगा। इस ज्ञान को प्रसार के लिए, इस ज्ञान के प्रसार के लिए वो हर व्यक्ति जो सीखना चाहता है, वो हर व्यक्ति जिसे आप योग्य समझते हैं ज्ञान के लिए, उस तक शेयर करके इसे पहुंचाइए, उन्हें जानकारी दीजिए।